नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. अगर आपने कोवैक्सीन लगवाई है तो आपको बता दें कि अभी तक कोवैक्सिन के पास WHO का इमरजेंसी approval नहीं है, लेकिन कोविशील्ड और स्पुतनिक वी जो भारत में लगवाने के लिए उपलब्ध है, इनके पास WHO का approval है। भारत के स्वदेश निर्मित टीके को इमरजेंसी approval मिलने में देरी इसलिए है क्योंकि WHO द्वारा कोवैक्सीन पर कुछ और सवाल उठाए गए हैं और इनके स्पष्टीकरण के लिए सवालों को भारत बायोटेक के पास भेजा गया है। भारत बायोटेक के कोवैक्सीन को WHO के इमरजेंसी approval की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि approval मिलने के बाद यह वैक्सीन लगवाने वाले व्यक्तियों को उन देशों की यात्रा करने की अनुमति मिल जाएगी जहां केवल पूरी तरह से टीकाकरण करवा चुके लोगों को ही देश में प्रवेश करने दिया जाता है। इसलिए WHO की अनुमति हासिल होने के बाद भारत बायोटेक अपने टीके को उन देशों में भी एक्सपोर्ट कर सकता है जहां केवल WHO द्वारा अनुमानित टीकों का उपयोग किया जा रहा है, जैसे कोविशील्ड को अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल में एक्सपोर्ट किया गया था। WHO के अनुसार वैक्सीन का मूल्यांकन करने से पहले हैदराबाद स्थित जैव उद्योग की कंपनी द्वारा जानकारी की प्रतीक्षा की जा रही है। भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए WHO pre qualification या आपातकालीन उपयोग सूची अनुमोदन संबंधी कार्रवाई प्रक्रिया के अनुसार आगे बढ़ रही है और इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में भारत सरकार की जल्दबाजी कथित देरी के बारे में केवल अटकलें पैदा कर रही हैं। लेकिन ये क्या है, WHO emergency approval और सूची में आने के लिए क्या नियम है, आइए जानते हैं इसके बारे में। आपको बता दें कि WHO की इमरजेंसी यूज लिस्टिंग गैर लाइसेंस शुदा टीकों, चिकित्सा निविधानों तथा परख नली किए गए निदानों यानी विट्रो डायग्नोस्टिक का आंकलन करने और सूचीबद्ध करने के लिए एक जोखिम आधारित प्रक्रिया है। इसका प्रमुख उद्देश्य किसी सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकालीन के दौरान प्रभावित लोगों के लिए इन उत्पादनों का उपलब्ध कराना संबंधित प्रक्रिया को तेज करना होता है। यह सूची उपलब्ध गुणवत्ता, सुरक्षा और प्रभावीकर्ता के और प्रदर्शन आंकड़ों के आधार पर विशिष्ट उत्पादनों का उपयोग करने संबंधित स्वीकार्यता निर्धारित करने में संयुक्त राष्ट्र की इच्छुक खरीद एजेंसियों और सदस्य देशों की सहायता करती है। अब इस लिस्ट में शामिल होने के लिए वैक्सीन को क्या नियम अपनाने होंगे? दरअसल जिस बीमारी के लिए किसी उत्पाद को WHO की लिस्ट में शामिल करने के लिए आवेदन किया गया है, वह बीमारी गंभीर, जीवन के लिए तत्काल संकट उत्पन्न करने वाली, प्रकोप, संक्रमित रोग या महामारी फैलाने के सक्षम होनी चाहिए। इसके अलावा उत्पाद का आपातकालीन उपयोग सूची मूल्यांकन के लिए उचित आधार होनी चाहिए, जैसे कि बीमारी से निपटने अथवा आबादी के किसी उपभोग जैसे बच्चों के लिए कोई लाइसेंस प्राप्त उत्पाद उपलब्ध नहीं है। मौजूदा उत्पाद, टीके और दवाइयां बीमारी को खत्म करने या प्रकोप को रोकने में विफल रहे हैं।
उत्पाद का निर्माण दवाइयों और टीकों के मामले में गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस यानी जीएमपी का अनुपालन करते हुए विट्रो डायग्नोस्टिक के मामले में कार्यात्मक क्यूएमएस के तहत किया गया होना चाहिए। आवेदन का उत्पादन के विकास का पूरा करने के लिए सूचीबद्ध होगा और लाइसेंस प्राप्त होने के बाद उत्पादन के लिए WHO की प्री क्वालिफिकेशन हासिल करने के लिए आवेदन करना आवश्यक है। आइए जानते हैं कि भारत में इस्तेमाल होने वाली कोविशील्ड और स्पुतनिक वी को कैसे मंजूरी मिली। किसी भी वैक्सीन को मंजूरी मिलने से पहले उसका क्लिनिकल ट्रायल किया जाता है। क्लिनिकल ट्रायल तीन चरणों की एक प्रक्रिया है, जिसमें तय किया जाता है कि टीका कैसे शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और शरीर पर किसी तरह का खराब प्रभाव तो नहीं डाल रहा। हालांकि मरीजों के अधिकार समूह All India Drug Action Network ने बताया कि भारतीयों पर वैक्सीन का अध्ययन पूरा किए बगैर इस टीके को मंजूरी दे दी गई। दावा किया गया था इससे इम्यून सिस्टम ज़्यादा समय तक कोरोना वायरस के शरीर में रक्षा कर सकता है। ट्रायल के दौरान ही पाया गया कि प्रभावी होने के साथ साथ इन वैक्सीन की कोई गंभीर प्रक्रिया देखने को नहीं मिली। एक वैक्सीन में कुछ साइड इफेक्ट होंगे माना जाता है, लेकिन इन वैक्सीन के केस में पाया गया है कि ऐसे में कोई भी गले में दर्द हो सकता है या थकान हो सकती है, हल्का बुखार हो सकता है। ये नॉर्मल सिम्टम्स तो आपको वैक्सीन में देखने को मिलते हैं। वहीं इसमें जुड़े टीकाकरण समूह में किसी की मौत या गंभीर बीमारी का कोई मामला सामने नहीं आया है। रूस के अलावा तो वैसे स्पुतनिक वी का उपयोग अर्जेंटीना, फिलिस्तीन, वेनेजुएला, हंगरी के समेत साठ और ज़्यादा देशों में किया जा रहा है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।